और इस वक्त एक और बड़ी खबर है, Bhopal से mohan cabinet में कई अहम फैसले किए गए हैं। सिंगरौली में micro irrigation प्रोजेक्ट की स्वीकृति दी गई है। micro irrigation के लिए 1320 करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। बत्तीस हजार एक सौ पैंसठ हेक्टेयर सिंचाई के लिए स्वीकृति दी गई है। साइबर तहसील परियोजना का विस्तार होगा। पूरे प्रदेश में साइबर तहसील परियोजना का विस्तार किया जाएगा। महिला सशक्तिकरण के लिए तीन सौ चौंसठ पदों की स्वीकृति दी गई है। इसके अलावा 60% केंद्र और 40% राज्य का खर्च होगा। तो ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं। आज mohan cabinet की बैठक हुई थी। अमूमन ये बैठक 11 बजे होती है, लेकिन आज ये 3 बजे के आसपास बैठक शुरू हुई थी और उसके बाद कई अहम फैसले किए गए हैं बैठक में, जिसमें सिंगरौली में micro irrigation प्रोजेक्ट 1320 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया जाएगा। अमृतांशी मेरे सहयोगी इस वक्त इस बड़ी खबर पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं। अमृतांशी, क्या अहम फैसले हुए कैबिनेट की बैठक में?
बिल्कुल, देखिए सबसे पहला जो फैसला खास तौर से हुआ है ये सिंगरौली के चितरंगी में micro irrigation प्रोजेक्ट को लेकर हुआ है।
हम्म
बड़ी संख्या में जो लोग होंगे वो उनको इससे फायदा मिलता हुआ नजर आएगा। 1320 करोड़ की ये पूरी परियोजना है जिसमें 36,000 से भी ज्यादा हेक्टेयर में जो है वो सिंचाई होगी और खासतौर से जो आसपास के गाँव के लोग होंगे, आसपास के जो किसान होंगे, उनके लिए काफी फायदेमंद योजना साबित होने वाली है। इसके साथ ही साथ हाल ही में अभी जो पूरे प्रदेश भर में प्रभारी मंत्री हैं उनकी घोषणाएं हो गई हैं।
हम्म
यहाँ पर मुख्यमंत्री ने साफ तौर पर प्रभारी मंत्रियों को निर्देश दिए हैं कि महीने में एक बार आप अपने प्रभार के जिले में जरूर जाइए और हो सके तो वहां पर रात्रि विश्राम कीजिए, लोगों से मिलिए, जनप्रतिनिधियों से मुलाकात कीजिए, जहां पर जिले में कोई भी अगर परेशानी या दिक्कतें आ रही हों, जो भी काम होना हो, प्रभार के मंत्रियों की ये जिम्मेदारी बनती है और इसके बाद वो सरकार के पास आए, भले ही जो है वो कामकाज आकर क्या होना है सरकार को बताएं, लेकिन एक महीने में एक बार अपने प्रभार के जिलों में जरूर जाएं।
हम्म
इसके साथ ही साथ आज कैबिनेट में ट्रांसफर पॉलिसी को लेकर कोई भी चर्चा नहीं हुई है। उप मुख्यमंत्री ने जो है जानकारी देते हुए ये साफ कर दिया है कि ट्रांसफर पॉलिसी को लेकर फिलहाल इस कैबिनेट में तो अभी कोई चर्चा नहीं हुई है। हो सकता है आने वाली कैबिनेट की बैठक में इस पर चर्चा जरूर की जाए, लेकिन जाहिर तौर पर यह भी माना जा रहा है कि अभी ट्रांसफर पॉलिसी पूरी तरह से तैयार भी होनी है, इसी कारण जो है अभी तक कैबिनेट में इसको लेकर कोई खास चर्चा नहीं हुई है।
हम्म
लेकिन नगरपालिका नगरपालिका संशोधन जो है अधिनियम के तहत जो संशोधन किया गया है, इसमें जब पहले अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता था तो वो दो साल के अंदर जो विरोधी पार्षद हैं या फिर जो विरोध या विपक्ष में लोग हैं, पार्षद हैं, वो लेकर आ सकते थे। लेकिन अब ये जो प्रस्ताव है वो सिर्फ तीन साल बाद ही लाया जा सकेगा। और पहले जब दो तिहाई पार्षद इसके समर्थन में होते थे तब अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता था और अध्यक्ष को हटा दिया जाता था, लेकिन अब जो है वो तीन चौथाई पार्षदों का होना इसमें जरूरी है जो कि अविश्वास प्रस्ताव ला सकते हैं और तभी जो है वो आगे की कार्रवाई की जाएगी। सरकार ने ये कहा है कि कई बार ऐसा होता था कि बहुत ही छोटे-छोटे मुद्दों पर अविश्वास प्रस्ताव ला दिया जाता था और उसमें जो है वो कहीं ना कहीं पूरा हम एक तरीके से कह सकते हैं सब भंग हो जाता था।
जी
इसी कारण जो है वो ये अलग तरीके से इस बार ये प्रस्ताव रखा गया है। और भी कई महत्वपूर्ण फैसले हुए हैं जो कि एक तरीके से हम कह सकते हैं कि महिलाओं के सशक्तिकरण को लेकर हुए हैं। जो केंद्र सरकार ने पूरा प्लान तैयार किया है महिला सशक्तिकरण केंद्र का, वो अब मध्य प्रदेश में भी सिक्सटी फोर्टी के रेशियो के साथ लागू होगा। तीन सौ से ज़्यादा पदों को स्वीकृति भी दी गई है इसमें और महिला सशक्तिकरण पर तो काम चलेगा ही। और जो चार मिशन प्रधानमंत्री ने केंद्र स्तर पर गिनाए हैं, चाहे वो युवा शक्ति का मिशन हो या फिर गरीबों के कल्याण का मिशन हो या फिर इसके अलावा जो दो और अन्य मिशन है, इनको लेकर भी खासतौर से जो है वो प्रदेश भर में अब कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। जी आसिफ।
बहुत धन्यवाद आपका अमृतांशी इस तमाम जानकारी के लिए। अमृतांशी एनडीटीवी संवाददाता इस वक्त भोपाल से इस बड़े खबर पर हमें जानकारी दे रही थी।